नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for public service commission में। हरियाणा पुलिस के लिए हमने ये सीरीज स्टार्ट की हुई है और इसमें TOP-500 क्वेश्चन करवाए जाएंगे हर सब्जेक्ट के, जो भी जितने भी सब्जेक्ट हरियाणा पुलिस CONSTABLE के ऑफिशियल नोटिफिकेशन में दिए गए हैं उन सभी सब्जेक्ट के हम यहाँ पे TOP-500 क्वेश्चन यहाँ पे हम करवाएंगे। और इस सीरीज को तब तक कंटिन्यू रखा जाएगा जब तक कि आपका हरियाणा पुलिस CONSTABLE का एग्ज़ाम नहीं हो जाता। स्पेशली ये इस सीरीज को हरियाणा पुलिस CONSTABLE के लिए फ्रेम किया गया है, बट अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें स्टैटिक जीके, इंडिया जीके पूछी जाती है, वैसे हर एग्ज़ाम में इंडिया जीके पूछी जाती है, तो हर एग्ज़ाम में आपके ये लाभदायक होने वाली है। हर एग्ज़ाम में आपको यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपको ये कंप्लीट सीरीज़ देखनी चाहिए। हर सब्जेक्ट के हम यहाँ पे TOP-500 करवाएंगे, जैसे कि हिस्ट्री हो गया, हिस्ट्री के तीनों पार्ट, एंशिएंट, मिडिवल और मॉडर्न। उसके बाद, अ, अ, ज्योग्राफी हो गया, पॉलिटी हो गया, एनवायरनमेंट हो गया, एग्रीकल्चर हो गया। हर सब्जेक्ट के हम यहाँ पे बिल्कुल फ्री में आपको TOP-500 क्वेश्चन करवाने वाले हैं। तो बस आपको आराम से बैठ के इस वीडियो को, अ, देखना है और सुनना है। जो जो मैं बोलता जाऊँगा क्वेश्चन से रिलेटेड मैं जो भी मेन फैक्ट होंगे वो आपको यहाँ पे बताता चलूँगा। और आपको, अ, कमेंट सेक्शन में अंत में अपना स्कोर कमेंट करना है। जैसे मैं क्वेश्चन रीड करूंगा तो साथ में आपको आंसर देने की कोशिश करनी है। मन में आप सोच लीजिएगा कि इसका, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होने वाला है। तो अंत में, अ, आप, अ, टोटल 25 में से कितने क्वेश्चन ठीक कर पाते हैं कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताने की कोशिश कीजिएगा। कोई भी आपका डाउट है, क्वेरी है, सजेशन है, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। और अगर आप डायरेक्ट हमसे चैट करना चाहते हैं या फिर बात करना चाहते हैं तो हमारे Facebook Page का प्रोफाइल लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप डायरेक्ट हमें चैट या फिर बात कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। ये इस सीरीज का सातवां भाग है, सेवन्थ पार्ट है। इससे पहले छः पार्ट, छः भाग आ चुके हैं, तो उन छः भाग को भी आप ज़रूर देखिएगा और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो जल्दी से जल्दी उन वीडियोस को देख लीजिएगा ताकि कोई भी वीडियो आपका स्किप ना हो। तो चलिए बिना किसी टाइम वेस्ट के शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देख लेते हैं प्राचीन भारत का इतिहास। और पहला क्वेश्चन पूछा गया है, ऋग्वेद जो था उसके अंदर किस नदी को मातेतमा, देवीतमा एवं नदीतमा कहा गया है? तो आइए, अ, ऑप्शंस को देख लेते हैं। यहाँ पे क्या सिंधु नदी को कहा गया है, रावी नदी को कहा गया है, झेलम नदी को कहा गया है या फिर सरस्वती नदी को कहा गया है? तो ऋग्वेद में किस नदी को मातेतमा, देवीतमा एवं नदीतमा कहा गया है? तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो ये सरस्वती नदी को कहा गया है मातेतमा, देवीतमा एवं नदीतमा। और ऋग्वेद काल में जो सर्वत्र जो पवित्र नदी मानी जाती थी, सबसे पवित्र नदी मानी जाती थी, वो भी सरस्वती को ही माना जाता था। आइए सरस्वती नदी के बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लें। तो सरस्वती नदी जो अपना जल गिराती थी वो कहाँ गिराती थी? वो अपना जल अरब सागर में गिराती थी।
ये आपको इतना ध्यान में रखना है। सरस्वती नदी अपना जल अरब सागर में गिराती थी और कुछ दंत दंत कथाएँ ये भी कहती हैं कि सरस्वती नदी को श्राप दिया गया था। तो थोड़ी सी बात कर लेते हैं। उस समय जब ये सरस्वती नदी बहती थी तो अपने काफ़ी तेज़ बहाव से बहती थी, काफ़ी तेज़ धारा होती थी सरस्वती नदी की। और उस समय एक ऋषि जो मुनि थे वो तपस्या कर रहे थे और तपस्या क्या कर रहे थे, अपने कहीं गंतव्य की तरफ जा रहे थे और उन्होंने सरस्वती नदी से अनुरोध किया था कि आप प्लीज़ थोड़ा सा धीरे बहिए जिससे मैं अपना जो पाठ है वो पूरा कर सकूँ या फिर जो जहाँ पे उनको जाना है वो पूरा कर सकूँ। तो शक्तिशाली सरस्वती नदी ने उनकी बात नहीं मानी और वो अपनी जो जिस धारा से बह रही थी, तेज़ स्पीड से बह रही थी, तो उसी तीव्र स्पीड से वो बहती गई। और ऐसा कहा जाता है कि नदी के इस व्यवहार से क्रोधित होकर जो भगवान गणेश थे उन्होंने नदी को श्राप दिया था कि वह एक दिन विलुप्त हो जाएगी। तो ऐसी दंत कथाएँ हैं, ऐसा बताया जाता है। अब ये कथाएँ कहाँ तक सत्य हैं इतना तो नहीं कहा जा सकता, बट ये एक छोटी छोटी सी स्टोरी है जो आप ध्यान में रख सकते हैं सरस्वती नदी के बारे में। तो क्वेश्चन फर्स्ट का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आ जाएंगे नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर टू पर। तो क्वेश्चन नंबर टू देख लेते हैं। यहाँ पे गौतम बुद्ध से रिलेटेड क्वेश्चन स्टार्ट हो चुके हैं अब यहाँ पे। तो गौतम बुद्ध के बारे में कहा गया है कि गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था। तो गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था आइए देख लेते हैं। क्या पाँच सौ छियासठ ईसा पूर्व गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था, पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व, पाँच सौ उनहत्तर ईसा पूर्व या फिर पाँच सौ तिहत्तर ईसा पूर्व। तो क्वेश्चन नंबर टू का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो गौतम बुद्ध का जो जन्म हुआ था वो पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व हुआ था। आइए थोड़ा गौतम बुद्ध भगवान के बारे में थोड़ा सा जानकारी ले लेते हैं। जो गौतम बुद्ध जी का जन्म था वो वैशाख माह की पूर्णिमा के दिन हुआ था। और जो गौतम बुद्ध का जन्म था वो कहाँ पे हुआ था, नेपाल के लुम्बिनी में हुआ था इनका जन्म। और जो जब जन्म हुआ था उस समय पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व के साथ, पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व के पास आसपास इनका जन्म नेपाल के लुम्बिनी में हुआ था। और उसके बाद जो इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी वो कब हुई थी, 528 ईसा पूर्व के आसपास वैशाख माह के पूर्णिमा को दिन बोध गया में, बोध गया में इनको जन एक वृक्ष के नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। और माना जाता है कि कुशीनगर, कुशीनगर जो है वर्तमान में यूपी में है, उत्तर प्रदेश में, कुशीनगर में इसी दिन उन्होंने 80 वर्ष की उम्र में अपना देह मतलब शरीर त्याग दिया था। तो इतनी जानकारी आपको भगवान बुद्ध के बारे में जाननी चाहिए, ये बेसिक सी जानकारी है, इतना तो आपको पता ही होना चाहिए। तो गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था, पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व नेपाल के लुम्बिनी में हुआ था। क्वेश्चन नंबर टू का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाएंगे। तो गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ अभी हमने डिस्कस किया है, आइए देख लेते हैं। गौतम गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ, काशी में हुआ, लुम्बिनी में हुआ, पाटलिपुत्र में हुआ या फिर वैशाली में हुआ। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो ये कहाँ पे हुआ था, नेपाल के लुम्बिनी में हुआ था इनका जन्म, गौतम बुद्ध जी का जन्म लुम्बिनी में हुआ था। क्वेश्चन नंबर थ्री का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर फोर पर।
तो क्वेश्चन नंबर फोर में कहा गया है गौतम बुद्ध के पिता का क्या नाम था, जो गौतम बुद्ध के फादर थे उनके, उनका क्या नाम था ये पूछा गया है। तो आइए देख लेते हैं। ऑप्शन ए में शुद्धोधन पूछ, शुद्धोधन दिया गया है, बी में सिद्धार्थ दिया गया है, सी में राहुल दिया गया है और डी में महावीर दिया गया है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जो गौतम बुद्ध के पिता का नाम था वो था शुद्धोधन। तो आइए थोड़ा सा इसके बारे में हम जानने की कोशिश करते हैं। जो महात्मा बुद्ध थे वो राजा शुद्धोधन और महामाया के बा, बालक थे। और इसका जो बात करें तो इनकी माता का नाम महामाया था और जो इनके पिता थे वो शुद्धोधन थे। और सिद्धार्थ की माता का जो निधन था वो जब सिद्धांत मतलब जो ये महात्मा बुद्ध थे ये बचपन में छोटे थे काफ़ी, और तो तभी इनकी माता का जो देहांत था वो हो गया था। तो इनका जो पालन पोषण था वो इनकी मौसी के द्वारा किया गया था। जो इनकी माता जी थी उनकी जो बहन थी उनके द्वारा इनका पालन पोषण किया गया था, तो इनकी मौसी थी। और इस कारण सिद्धार्थ के नाम का सिद्धार्थ गौतम पड़ गया। और सिद्धार्थ का विवाह था जो वो किस राजकुमारी से हुआ था, जो इनकी पत्नी का नाम था वो यशोधरा, यशोधरा इनकी पत्नी का नाम था। इतनी जानकारी आपको गौतम बुद्ध के बारे में होनी चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर फोर का राइट ऑप्शन हो जाएगा इनके पिता का क्या नाम था, शुद्धोधन नाम था। आइए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पर चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में कहा गया है कि जो गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था, हमने ऊपर अभी डिस्कस ही किया है। तो गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था, राहुल नाम था। आइए नीचे देख लेते हैं। कमल नाम था, सिद्धार्थ नाम था, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ नाम था, तो ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स में कहा गया है कि महात्मा बुद्ध की पत्नी का क्या नाम था। तो ये भी हमने अभी ऊपर डिस्कस किया है, डिटेल से जानकारी हमने महात्मा बुद्ध की ले ली है। तो I hope आपको आ, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए इस क्वेश्चन का आंसर देने में। तो महात्मा बुद्ध की पत्नी का क्या नाम था, सरस्वती नाम था, गोमती नाम था, पार्वती नाम था, या फिर यशोधरा नाम था। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, महात्मा बुद्ध की पत्नी का नाम यशोधरा था। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट हो जाएगा। तो नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर सेवन पर। क्वेश्चन नंबर सेवन में कहा गया है कि गृह त्याग के समय महात्मा बुद्ध की आयु कितनी थी। ये थोड़ा सा बुद्ध थोड़ा ठीक कर लीजिएगा, ये ग्रह वाला बुद्ध यहाँ पे लिख दिया गया है, बुद्ध आप ऐसे टाइप कर लीजिएगा, देख लीजिएगा आप थोड़ा सा। तो गृह त्याग के समय जब गृह त्याग दिया था, घर छोड़कर महात्मा बुद्ध तपस्या करने चले गए थे, तो उस समय इनकी आयु कितनी थी, उनतीस वर्ष थी, सत्ताईस वर्ष थी, पच्चीस वर्ष थी, या फिर इकतीस वर्ष थी। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। उस समय उनतीस वर्ष की आयु थी महात्मा बुद्ध की जब इन्होंने गृह त्याग दिया था। तो नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर एट पर।
क्वेश्चन नंबर एट में हमसे कहा गया कि बौद्ध ग्रंथों में महात्मा बुद्ध के गृह त्याग को क्या संज्ञा दी गई है। तो जब गृह त्याग दिया था तो उस को किस संज्ञा के नाम से पुकारा गया है, मतलब उस चीज़ को क्या कहा गया है। उनतीस वर्ष की आयु में बौद्ध महात्मा बुद्ध ने अपना जो घर था वो छोड़ दिया था। एक रात के समय में कहा जाता है कि बीवी बच्चों को छोड़कर वो प्रस्थान कर गए थे। और आइए देख लेते हैं उस उस चीज़ को क्या कहा गया है जब उन्होंने घर छोड़ दिया था। तो महा महाभिनिष्क्रमण कहा गया है, अग्रबोधि कहा गया है, अचिंत्यन्य कहा गया है, या फिर अनागामी कहा गया है। तो क्वेश्चन नंबर एट का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो बौद्ध ग्रंथों में महात्मा बुद्ध के गृह त्याग को महाभिनिष्क्रमण कहा गया है। तो ये संज्ञा दी गई है महात्मा बुद्ध के गृह घर को छोड़ने के लिए। तो क्वेश्चन नंबर नाइन पे आ जाएंगे हम। तो क्वेश्चन नंबर नाइन में कहा गया कितने वर्ष की कठोर तपस्या के बाद महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। तो आइए देख लेते हैं कितने वर्षों के बाद हुई थी। पाँच वर्ष के बाद हुई थी, सात वर्ष के बाद हुई थी, आठ वर्ष के बाद हुई थी, या फिर छः वर्ष के बाद हुई थी। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ये छः वर्षों की कठोर तपस्या के बाद महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। तो ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर नाइन का। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर टेन पर। क्वेश्चन नंबर टेन में कहा गया महात्मा बुद्ध को किस वृक्ष के नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। तो क्या बरगद के पेड़ के नीचे महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? आगे आ जाते हैं हम, यहाँ पे देख लीजिएगा, पीपल के पेड़ के नीचे जो ज्ञान प्राप्त हुआ था, या फिर कदम के पेड़ के नीचे हुआ था, या फिर नीम के पेड़ के नीचे हुआ। तो क्वेश्चन नंबर टेन का राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। जो महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी वो पीपल के पेड़ के नीचे हुई थी। तो ऑप्शन बी राइट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टेन का। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर इलेवन पर। क्वेश्चन नंबर इलेवन में कहा गया है बुद्ध का एक अन्य नाम क्या कहा जाता है। तो बुद्ध को किस अन्य नाम से भी पुकारा जा सकता है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन के ऑप्शन हम देख लेते हैं। शाक्य के नाम से पुकारा जाता है, तथागत के नाम से पुकारा जाता है, कुणिक के नाम से पुकारा जाता है, या फिर अनागामी के नाम से पुकारा जाता है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ये तथागत के नाम से जाने जाते हैं, बुद्ध का अन्य नाम तथागत कहा जा सकता है। तो ये आप थोड़ा सा रिमेंबर रखिए। क्वेश्चन नंबर इलेवन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में कहा गया महात्मा बुद्ध के प्रथम उपदेश को क्या कहा जाता है। मतलब जो महात्मा बुद्ध ने अपना जब उनको सर्व ज्ञान प्राप्त हो गया था और ये जब महात्मा बुद्ध कहलाए थे, मतलब छः वर्ष की, मतलब उनतीस वर्ष की आयु में इन्होंने घर त्याग दिया था और उसके छः वर्ष के कठोर तपस्या के बाद एक पीपल के पेड़ के नीचे इन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ था। उसके बाद ये महात्मा बुद्ध कहलाए थे और इन्होंने जो प्रथम उपदेश दिया था उसको क्या कहा जाता है ये पूछा गया है। तो आइए देख लेते हैं। शाक्य मुनि कहा जाता है, सुक मुनि कहा जाता है, कंडी शनिंग कहा जाता है, या फिर धर, धर्म चक्र परिवर्तन कहा जाता है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो महात्मा बुद्ध के प्रथम उपदेश को क्या कहा जाता है? तो ये कहा जाता है धर्म चक्र परिवर्तन।
तो आइए थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं। देखिए, महात्मा बुद्ध का उसमें जो प्रताप था, मतलब महात्मा बुद्ध को लोग इतना जानने लग गए थे, इतना बौद्ध धर्म में परिवर्तित हो गए थे लोग। इसका कारण ये था कि महात्मा बुद्ध जो अपने उपदेश देते थे तो उस समय लोकल लैंग्वेज में उपदेश देते थे, जो आम, आम जन की जो, जो मतलब नॉर्मल लोग होंगे उनकी समझ में आ सके उस लैंग्वेज में अपना जो, जो उपदेश थे वो देते थे। इसीलिए महात्मा बुद्ध के जो काफ़ी प्रभाव बढ़ गया था। तो आइए महात्मा बुद्ध के बारे में थोड़े से जान लेते हैं। महात्मा बुद्ध ने जो अपना प्रथम उपदेश दिया था वो सारनाथ के ऋषि पतन मृगदाव में पाँच लोगों को दिया था, मतलब पाँच लोगों को अपना प्रथम उपदेश दिया था। और ये जो पाँच लोग थे उनके जानने वाले ही थे, उनके घर के ही सदस्य थे। तो ये इनके बारे में है। और जो उन्होंने प्रथम उपदेश दिया था उसको धर्म चक्र परिवर्तन के नाम से जाना जाता है। तो इतनी जानकारी आपको यहाँ पे जाननी है महात्मा बुद्ध के बारे में। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट ऑप्शन हो जाएगा धर्म चक्र परिवर्तन, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन यहाँ पे देख लीजिएगा, माफ़ कीजिएगा थोड़ी सी डिस्टर्बेंस के लिए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन को यहाँ पे देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में हमसे कहा गया है कि यहाँ पे देख लीजिएगा, महात्मा बुद्ध ने द्वितीय, तृतीय तथा चतुर्थ वर्षाकाल कहाँ व्यतीत किया था। तो आइए थोड़ा सा जानकारी ले लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री थर्टीन का राजगृह में लिया था, पाटलिपुत्र में किया था, वैशाली में किया था या फिर बोधगया में किया था। तो द्वितीय, तृतीय और चतुर्थ वर्षाकाल कहाँ व्यतीत किया था? तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो ये राजगृह में इन्होंने जो वर्षाकाल था वो व्यतीत किया था। उसके बाद जो ये वर्षा काल होता था बेसिकली जब वैसे ये जो बौद्ध धर्म था, मतलब इस टाइम लोग जगह जगह जाके मतलब भ्रमण करते थे पूरे देश का और जगह जगह जाके लोगों को मतलब अपने उपदेश देते थे। तो उस समय जब वर्षा काल आ जाता था, मतलब बारिशों का समय आ जाता था, तब ये एक जगह रुक कर अपना समय व्यतीत करते थे और बारिश जैसे रुक जाती थी तो उसके बाद दोबारा अपना जो प्रोसेस था वो स्टार्ट कर देते थे, मतलब चलने का प्रोसेस, और लोगों के पास जा जाके उपदेश देने का स्टार्ट कर देते थे। तो ये यहाँ पे बताया गया है। आइए थोड़ी सी इसकी जानकारी ले लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का यहाँ पे राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, राजगीर में इनके द्वारा ये दिया गया था। थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं। महात्मा बुद्ध ने आपसे ये भी पूछा जा सकता है, जो महात्मा बुद्ध ने वो सबसे ज़्यादा वर्षाकाल कहाँ पे निवास किए हैं, मतलब कहाँ पे व्यतीत किए हैं, तो कहाँ पे किए हैं, श्रावस्ती में किए हैं। सबसे ज़्यादा वर्षाकाल जो वर्षाकाल व्यतीत है का समय है वो श्रावस्ती में किया है। जो प्राचीन भारत के कौशल राज्य की राजधानी हुआ करती थी श्रावस्ती। प्राचीन काल में भारत के कौशल राज्य की राजधानी कौन सी होती थी? श्रावस्ती होती थी। और श्रावस्ती में ही महात्मा बुद्ध ने कई वर्ष तक वास किया है। यहाँ आधुनिक उत्तर प्रदेश की के राज्य के श्रावस्ती जिले में राप्ती नदी के किनारे है और नेपाल की सीमा के समीप है। तो इतनी आपको जानकारी यहाँ पे याद रखनी है।
नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर 14 पर। क्वेश्चन नंबर 14 में कहा गया है मगध के राजा अजातशत्रु ने महात्मा बुद्ध के निवास के लिए कौन सा महाविवाह महाविहार बनवाया था? तो वेलुवन बनवाया था, लुम्बिनी बनवाया था, कुशीनगर बनवाया था या फिर सारनाथ बनवाया था। तो क्वेश्चन नंबर 14 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो ये वेलुवन बनाया गया था। जो मगध के राजा थे अजातशत्रु, इन्होंने महात्मा बुद्ध के लिए वेलुवन नाम का विहार बनवाया था। क्वेश्चन नंबर 14 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आइए थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं। अजातशत्रु जो मगध का एक प्रतापी सम्राट था, जो अजातशत्रु था, ये किस राज्य का था? तो मगध साम्राज्य का ये एक प्रतापी सम्राट राज्य था। और ये किसका पुत्र था? तो ये एक बिंबु बिंबिसार का पुत्र था। कहते हैं कि इसने अपने पिता को मार मारकर राज्य प्राप्त किया था। इस प्रकार अजातशत्रु मगध का साम्राज्य का राजा बना था। और उसके बाद इतना आपको ये याद रखना है कि जो मगध के राजा अजातशत्रु थे ये बिंबिसार के पुत्र थे और ये मगध के एक जो प्रतापी सम्राट हुआ करते थे। इतना आपको याद रखना है। जो अजातशत्रु ने वेलुवन महाविहार बनवाया था महात्मा बुद्ध के लिए। तो क्वेश्चन नंबर 14 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर 15 पर। क्वेश्चन नंबर 15 में कहा गया है गौतम बुद्ध का प्रिय शिष्य कौन था? तो ये पूछा गया है गौतम बुद्ध का प्रिय शिष्य कौन था? क्या सिद्धार्थ था? उसके बाद हम नीचे आ जाएंगे, क्या राहुल था, आनंद था या फिर देवगुप्ता? क्वेश्चन नंबर 15 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो ये आनंद थे जो इनके प्रिय शिष्यों में से एक थे। महात्मा बुद्ध के प्रिय शिष्य कौन था? आनंद था। क्वेश्चन नंबर 15 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर 16 पर। यहाँ पे देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 16 में कहा गया निम्नलिखित में से कौन जैन धर्म के तीसरे तीर्थंकर थे? तो जैन धर्म के तीसरे तीसरे तीर्थंकर कौन थे? क्या ऋषभनाथ थे, संभवनाथ थे, अजीतनाथ थे या फिर सुमितनाथ थे? तो क्वेश्चन नंबर 16 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो ये संभवनाथ थे जो तीसरे तीर्थंकर थे जैन धर्म के, वो कौन थे? संभवनाथ थे। और जो जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन थे? तो उसके ऊपर भी थोड़ी सी बात कर लेते हैं। आइए जान लेते हैं ये जैन धर्म के बारे में। जो जैन धर्म के थे, जैन धर्म था उसमें 24 तीर्थंकर हुआ हो, होते थे, मतलब 24 तीर्थंकर होते थे जैन धर्म के अंदर। पहले ऋषभदेव माने जाते हैं जिनके द्वारा इनका जो ये जैन धर्म की जो क्या बोलते हैं इसको स्थापना है वो मानी जाती है ऋषभदेव के द्वारा। और ऋषभ ऋषभदेव का एक एक जो अन्य नाम मिलता है वो आदिनाथ भी मिलता है, मतलब ऋषभदेव को आदिनाथ आदिनाथ नाम से भी जाना जाता है। दूसरे दूसरे जो तीर्थंकर हुए हैं वो अजीतनाथ हुए हैं और जो तीसरे हुए हैं वो संभवनाथ हुए हैं, जो इस क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है। अब आप मुझे ये बताएंगे जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर कौन हुए थे, ये आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। चौ तेईसवां तीर्थंकर मैं आपको बता देता हूँ, जो तेईसवें तीर्थंकर थे वो पार्श्वनाथ थे और चौबीसवें तीर्थंकर कौन थे वो आप ये कमेंट करके मुझे बताएंगे। जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर कौन थे।
तो इतनी सी जानकारी आपको याद रखना है जैन धर्म के बारे में। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 17 पर। तो क्वेश्चन नंबर 17 में कहा गया है कि बौद्ध संघ में प्रवेश करने वाली प्रथम महिला कौन थी? तो बौद्ध संघ में सबसे पर-, पहले किस महिला ने, अ, जो एंट्री की थी, मतलब कौन थी महिला थी? बुद्ध की मौसी थी, बुद्ध की माँ थी, बुद्ध की चाची थी, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर 17 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो ये बुद्ध की मौसी थी जिसने बुद्ध संघ में सब सर्वप्रथम प्रवेश किया था। तो क्वेश्चन नंबर 17 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो इसके बारे में जान लेते हैं। ये जो बुद्ध की मौसी थी इनका नाम महाप्रजापति गौतमी थी और महाप्रजापति गौतमी बौद्ध संघ में प्रवेश करने वाली प्रथम स्त्री थी और इन्होंने ही महात्मा बुद्ध का जो पालन पोषण था वो किया था बचपन से ही। तो इनकी मौसी थी जिनका नाम था महाप्रजापति गौतमी। तो क्वेश्चन नंबर 17 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो इतना आपको यहाँ पे याद रखना है। आइए हम क्वेश्चन नंबर 18 पर चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 18 में कहा गया है कि नीचे देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 में कहा गया है बौद्ध धर्म का सर्वाधिक प्रचार किस राज्य में हुआ था? तो किस राज्य में हुआ था? वैशाली राज्य में हुआ था, राजगीर में हुआ था, कौशल में हुआ था, या फिर सारनाथ में हुआ था। तो क्वेश्चन नंबर 18 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो बौद्ध धर्म का सर्वाधिक प्रचार किया कहाँ हुआ था? तो ये कौशल राज्य में हुआ था। कौशल राज्य के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। जो ये उस टाइम प्राचीन भारत के 16 महाजन पद हुआ करते थे उसमें से एक कौशल राज्य हुआ करता था और इसका क्षेत्र आधुनिक अभी वर्तमान में गोरखपुर के पास था और इसकी जो प्रथम राजधानी थी, ये जो कौशल राज्य की प्रथम राजधानी थी वो अयोध्या होती थी और जो द्वितीय राजधानी थी वो श्रावस्ती होती थी। तो इतना आपको अपना जो बेसिक नॉलेज है ये बौद्ध धर्म के प्रचार के बारे में जानना है, कौशल राज्य के बारे में जानना है। कौशल राज्य 16 महाजनपदों में से एक होता था और जो इसकी प्रथम राजधानी होती थी वो अयोध्या होती थी और जो दूसरी राजधानी होती थी वो श्रावस्ती होती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर 19 पर। क्वेश्चन नंबर 19 में हमसे पूछा गया है बौद्ध संघ के लिए पुब्बाराम विहार किसने बनवाया था? तो आइए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 19, माफ़ कीजिएगा, हाँ 19 को देख लेते हैं। क्या उदयन ने बनवाया था, प्रसेनजीत, प्रसेनजीत ने बनवाया था, अशोक ने बनवाया था, या फिर चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा बनाया गया था? तो बौद्ध संघ के लिए पुब्बाराम विहार किसने बनवाया था? क्वेश्चन नंबर 19 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो ये प्रसेनजीत के द्वारा बनाया गया था पुब्बाराम विहार बौद्ध संघ के लिए। तो क्वेश्चन नंबर 19 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और ये जो प्रसेनजीत थे ये कहाँ के, अ, किस राज्य के, अ, राजा थे? तो ये कौशल राज्य के राजा थे। तो प्रसेनजीत कहाँ के थे? कौशल राज्य के थे। तो इतना आपको यहाँ पे याद रखना है। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर 20 पर। क्वेश्चन नंबर 20 में कहा गया महात्मा बुद्ध ने अपना शरीर कब त्याग दिया था? तो कब त्याग दिया था? 483 ईसा पूर्व में त्याग दिया था। क्वेश्चन नंबर 20 हम देख रहे हैं यहाँ पे। आइए हम नीचे थोड़ा सा ऑप्शन कर लेते हैं।
चार सौ तिहत्तर ईसा पूर्व महात्मा बुद्ध ने अपना शरीर त्याग दिया था, चार सौ पिचासी ईसा पूर्व में त्याग दिया था, या फिर चार सौ तिहत्तर ईसा पूर्व में त्याग दिया था। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का ऑप्शन नंबर ए। ये महात्मा बुद्ध ने अपना जो शरीर था वो त्याग दिया था चार सौ तिरासी ईसा पूर्व। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में कहा गया है महात्मा बुद्ध ने अपना अंतिम उपदेश किसे दिया था? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन के ऑप्शन देख लेते हैं। राहुल को दिया था, सुभद्र को दिया था, अशोक को दिया था, या फिर चंद्रगुप्त मौर्य को दिया था। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का राइट ऑप्शन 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 हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। जो महात्मा बुद्ध ने अपना अंतिम उपदेश था वो किसको दिया था? वो सुभद्र को दिया था। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में कहा गया महात्मा बुद्ध ने कितने वर्ष की अवस्था में अपने शरीर को त्याग दिया था? तो कितने वर्ष की अवस्था में त्याग दिया था? बयासी वर्ष की अवस्था में, अस्सी वर्ष की अवस्था में, पिचासी वर्ष की अवस्था में, या फिर नवासी वर्ष की अवस्था में। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो महात्मा बुद्ध ने अस्सी साल की अवस्था में, अस्सी वर्ष की आयु में अपना शरीर था वो छोड़ दिया था। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में कहा गया है बौद्ध धर्म के त्रिरत्न कौन कौन से हैं? बुद्ध है, धम्म है, संघ है, या फिर सभी है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो ये तीनों ही त्रिरत्न है बौद्ध धर्म से रिलेटेड। तो बौद्ध धर्म के तीन त्रिरत्न कौन से हैं आपको याद रखना है, बुद्ध है, धम्म है और संघ है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पर। यहाँ पे ये देख लीजिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर में कहा गया है प्रथम बौद्ध संगीति कब हुई थी, ये पूछा गया है। क्या चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी, पाँच सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी, पाँच सौ पिचासी ईसा पूर्व में हुई थी, या फिर चार सौ तिहत्तर ईसा पूर्व में हुई थी। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ये चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी प्रथम बौद्ध संगीति। तो इतना आपको याद रखना है, प्रथम बौद्ध संगीति कब कब हुई थी, जो जो चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी। आइए थोड़ा सा इसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं। जो प्रथम बौद्ध संगीति थी वो कब हुई थी? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। और जो इसकी अध्यक्षता की थी वो किसने की थी? वो महाकश्यप के द्वारा की गई थी। महाकश्यप जी के द्वारा प्रथम बौद्ध संगीति की जो अध्यक्षता थी वो की थी की गई थी। और ये कहाँ आयोजित की गई थी? तो ये राजगृह में आयोजित की गई थी। और यह जो आयोजित की गई थी प्रथम बौद्ध संगीति, यह बुद्ध महात्मा बुद्ध की मृत्यु के तुरंत बाद आयोजित की गई थी। और जो आ, किस राजा के संरक्षण में की गई थी इतना भी आपसे पूछा जा सकता है। तो ये की गई थी अजातशत्रु हर्यंक वंश से संबंधित थे ये, इसके संरक्षण में आयोजित की गई थी प्रथम बौद्ध संगीति। तो इतनी आपका जानकारी है, बेसिक सी जानकारी है इसके प्रथम बौद्ध संगीति से रिलेटेड। एक बार फिर से मैं बता देता हूँ, प्रथम बौद्ध संगीति कब कब आयोजित की गई थी? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में की गई थी। किस राजा के अंतर्गत संरक्षण में की गई थी? तो अजातशत्रु जो राजा होते थे उनके संरक्षण में की गई थी। और अजातशत्रु किस वंश से संबंधित थे? तो ये हर्यक वंश राजवंश से संबंधित थे। और जो प्रथम बौद्ध संगीति की जो अध्यक्षता थी वो किसने की थी? वो महाकश्यप ने की थी। इतना आपको यहाँ पे याद रखना है। नेक्स्ट आ जाएंगे आज का लास्ट क्वेश्चन 25। तो यहाँ पे आज का देख लेते हैं लास्ट क्वेश्चन 25 में कहा गया द्वितीय बौद्ध संगीति कब आयोजित की गई थी? क्या तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व की गई थी, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व की गई थी, एक सौ तिरासी ईसा पूर्व की गई थी, या फिर दो सौ पिचासी ईसा पूर्व की गई थी? तो क्वेश्चन नंबर 25 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो ये की गई थी तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व की गई थी, जो द्वितीय बौद्ध संगीति थी ये की गई थी <clears throat> तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व। तो क्वेश्चन नंबर 25 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आइए थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव के बारे में, जो दूसरी बौद्ध संगीति थी वो कहाँ आयोजित की गई थी, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। तो ये वैशाली में आयोजित की गई थी। कब आयोजित की गई थी? तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में आयोजित की गई थी। और जो दूसरी बौद्ध परिषद थी वो किसके संरक्षण में आयोजित की गई थी, किस राजा के संरक्षण में आयोजित की गई थी? तो कालाशोक के राजा हुआ करते थे, कालाशोक, उनके संरक्षण में आयोजित की गई थी। और जो इनकी अध्यक्षता थी द्वितीय जो बौद्ध संगीति थी, इनकी अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? तो सब्बाकामी के द्वारा इनकी अध्यक्षता की गई थी। इतना आपको यहाँ पे जानकारी चाहिए द्वितीय जो बौद्ध संगीति थी उसके बारे में, इतनी नॉलेज आपको होनी चाहिए। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इसमें अंदर हमने 25 क्वेश्चन अच्छे से डिस्कस किए हैं। ये एंशिएंट हिस्ट्री का सातवां भाग था जो आज हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिया है। तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कितने क्वेश्चन आप ठीक कर पाए हैं 25 क्वेश्चनों में से। और इस सीरीज़ को कंटिन्यू रखा जाएगा जब तक कि हरियाणा पुलिस CONSTABLE का एग्ज़ाम नहीं होता, नहीं हो जाता। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिए, कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, ताकि सभी को इस वीडियोज़, वीडियो सीरीज़ का लाभ मिल सके बिल्कुल फ्री में। और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन बटन को टैप कर लीजिएगा ताकि समय पर आपको सारी नोटिफिकेशन मिल सके। क्योंकि यूट्यूब क्या होता है, कई बार जो नोटिफिकेशन है वो भेजने में देरी कर देता है या फिर कई बार नोटिफिकेशन नहीं भेज पाता। उस केस में आपको Telegram पर एट ए टाइम नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और हाँ, अगर आप हमें यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ हमारा Telegram ग्रुप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारी नोटिफिकेशन, सारी अपडेट सब कुछ वहाँ पर बता दिया जाता है। और इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।